भूगोल का प्रैक्टिस सेशन। चलिए शुरुआत करते हैं। सूची एक को सूची दो के साथ मिलाना है। इस सेशन में काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं जो कि इसी तरह के क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। एक तरफ दिया है फसल और दूसरे साइड दिया है उसके उत्पादक देश। नारियल, नारियल का उत्पादन कहाँ पे होता है? तो ये होता है पापुआ, पापुआ न्यू गिनी, यानी कि ए का दो। केला, केला जो होता है वो इक्वेडोर में होता है, केला इक्वेडोर। मूंगफली, मूंगफली कहाँ पे होता है? ये सेनेगल में होता है। और चाय, चाय होता है केन्या में। ए का दो, बी का तीन, ए का दो, बी का तीन। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के तमिलनाडु तट पर शीत ऋतु की वर्षा किसके द्वारा होती है? यह क्वेश्चन जूनियर एडेड में पूछा गया है और यूपी पीसीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले TGT एग्जाम में छप सकता है। उत्तर पूर्वी मानसून द्वारा, दक्षिण पूर्वी मानसून द्वारा, उत्तर पश्चिमी मानसून द्वारा या फिर दक्षिणी पश्चिमी मानसून के द्वारा। तो भारत के तमिलनाडु तट पर शीत ऋतु की वर्षा किसके द्वारा होती है, यह पूछा गया है। और इसका जो करेक्ट आंसर है हो जाएगा उत्तर पूर्वी मानसून द्वारा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर या फिर उन्नीस सौ तिहत्तर में पूछा गया है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी, भारत के सेंस में पूछा जा रहा है। यह किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी और यह बाघ बचाओ परियोजना के तहत शुरू की गई थी। किसके अंतर्गत? बाघ बचाओ परियोजना, बाघ बचाओ परियोजना, इसके अंतर्गत यह शुरू किया गया था। और वर्तमान में भारत में तिरपन बाघ अभ्यारण्य है, यानी कि बाघ अभ्यारण्य कितने हैं? तिरपन बाघ अभ्यारण्य है वर्तमान में भारत में। तिरपन क्या है? बाघ अभ्यारण्य है। तो इसका करेक्ट आंसर डी ऑप्शन है। अब आप बात करें, बताएंगे कि प्रोजेक्ट एलिफेंट प्रोजेक्ट कब शुरू किया गया था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Anson iron and steel group, N steel group की पूर्ण स्वामित्व वाली उप कंपनी एन स्टील माइनिंग किस देश की सबसे बड़ी लौह अयस्क उत्पादक कंपनी है? दक्षिण कोरिया, ब्राजील, चीन या फिर मैक्सिको। तो किस कहाँ की ये कंपनी है, किस देश की सबसे बड़ी लौह अयस्क उत्पादन कंपनी है? तो यह जो कंपनी है यह है चीन की। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से फसल चक्र अपने विशिष्ट प्रदेश से सही रूप से सुमेलित हैं? कपास, गन्ना, गेहूं पश्चिमी प्रदेश, और ये बिल्कुल सही सुमेलित हैं। धान, गेहूं, मड़ुआ पहाड़ी प्रदेश, ये भी बिल्कुल करेक्ट सुमेलित हैं। हरी खाद, गेहूं, गन्ना तराई प्रदेश, लेकिन ये तीसरा सुमेलित नहीं है। और चौथा देखते हैं, मूंगफली, अरहर, बुंदेलखंड, यानी कि पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है और चौथा सही है। एक, दो और चार किसमें दिया गया है? एक, दो और चार दिया गया है बी ऑप्शन में, और बी ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा इस्पात कारखाना सेल के अंतर्गत नहीं आता है? भिलाई, बर्नपुर, बोकारो या फिर जमशेदपुर। तो इसमें पूछा गया कौन सा कारखाना सेल के अंतर्गत आता है, नहीं आता है। Steel authority of India limited, इसका फुल फॉर्म है steel authority of India limited. तो जो यह कारखाना है जमशेदपुर स्थित कारखाना टिस्को भारत का एकमात्र निजी स्वामित्व का कारखाना है जो सेल के अंतर्गत नहीं आता है। कौन सा? जमशेदपुर जो है ये टिस्को के टिस्को भारत का एकमात्र निजी स्वामित्व वाला कारखाना, यानी कि यह निजी क्षेत्र की कंपनी है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ब्रह्मांड में आकाश नीले रंग का दिखाई देने का कारण निम्न में से कौन सा है? माई प्रकीर्णन, अवरणात्मक प्रकीर्णन, डगलस प्रकीर्णन या फिर रैले प्रकीर्णन। क्या पूछा गया है? भारत में आकाश नीले रंग का दिखाई देने का कारण कौन सा है? तो इसमें क्या है? इसमें है रैले प्रकीर्णन। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा बड़ी प्लेट का एक उदाहरण है? Prashant plate, Cocos plate, Nazca plate या फिर फिलीपींस प्लेट। तो पूछा गया कौन सा बड़ी प्लेट का उदाहरण है? तो बड़ी प्लेट का जो उदाहरण है वह क्या है? वह है Prashant plate. A option correct है। प्रशांत प्लेट सबसे बड़ी प्लेट है और यह प्लेट विवर्तनिक क्रियाओं के आधार पर अब तक छः प्रमुख तथा बीस लघु प्लेटों का निर्धारण किया गया है। ये छह छः लघु जो प्लेटें हैं उसको आप नोट कर सकते हैं। Eurasian plate, Indian plate, Africa plate, Prashant plate, America plate और छठवां है अंटार्कटिका प्लेट, यानी कि छः प्लेटें हैं जो इसका निर्माण हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला हमारा क्वेश्चन है, कुल्लू घाटी पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है, यानी कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है? धौलाधर एवं पीर पंजाल, रणज्योति एवं नागटिब्बा, लद्दाख एवं पीर पंजाब या फिर मध्य हिमालय एवं शिवालिक के मध्य। तो कुल्लू घाटी कहाँ स्थित है? यह जो स्थित है यह है मध्य हिमालय एवं शिवालिक के मध्य। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, काल शब्द का संबंध किससे है? ग्लेशियर से, नदी से, भूमिगत जल से या फिर समुद्र की लहरों से। काल शब्द का संबंध किससे है? तो इसका जो संबंध है वो है ग्लेशियरों से। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
किलिमंजारो पर्वत स्थित है केन्या में, सोमालिया में, तंजानिया में या फिर मोजाम्बिक में। तो किलिमंजारो पर्वत कहाँ स्थित है? यह है तंजानिया में। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह एक ज्वालामुखी पर्वत है जो अफ्रीका महाद्वीप का उच्चतम स्थान भी है और तंजानिया क्या है? ईस्ट अफ्रीकी देश है। तंजानिया ईस्ट अफ्रीकी देश है। निम्नलिखित में से कौन सा स्केल बसावटों के रैंक, साइज, विवरण, वितरण की का सही माप है? नामित यानी कि नामिकल, क्रमिक यानी कि ऑर्डिनल, अंतराल या फिर अनुपात। कौन सा स्केल बसावटों के रैंक, साइज, वितरण का सही माप है? या जो स्केल है यह है अनुपात में। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सिंगापुर के सर्वाधिक निवासी निम्नलिखित में से कहाँ से संबंधित हैं? भारत, चीन, मलेशिया या फिर इंडोनेशिया। तो सिंगापुर के जो अधिकतर निवासी हैं वो कहाँ से संबंधित हैं? वह चीन से संबंधित हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और यह अप्रवासित हैं। सिंगापुर में रहने वाले चीनी नर जो नागरिक हैं उनकी संख्या लगभग लगभग सत्तर परसेंट से अधिक है, यानी कि सिंगापुर में अधिकतर चीनी है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? सही नहीं है पूछा गया है। जब भी आप एग्जाम में क्वेश्चन देखेंगे तो यदि नहीं और हाँ वाला जरूर गोला कर लेंगे, नहीं तो इसमें क्या होता है, दो से तीन क्वेश्चन ह्यूमन एरर के चलते गलती हो जाते हैं। हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन, नीली क्रांति मछली उत्पादन, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन, डी है पीत क्रांति इस्पात उत्पादन। इसमें कौन सा सही नहीं है? तो हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन बिल्कुल करेक्ट है, नीली क्रांति मछली उत्पादन ये भी बिल्कुल करेक्ट है, श्वेत क्रांति दूध उत्पादन ये भी बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन जो पीत क्रांति है यह इस्पात उत्पादन न होकर के पीत क्रांति क्या है? यह है तिलहन उत्पादन। तिलहन उत्पादन यानी कि तेल के उत्पादन से संबंधित है ये पीत क्रांति। यही हमारा आंसर है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ग्रेनाइट सिटी के उपनाम से निम्न में से कौन सा नगर जाना जाता है? न्यूयॉर्क, रोम, सैन फ्रांसिस्को या फिर एवरडीन। पूछा गया है ग्रेनाइट सिटी के नाम से किसको जानते हैं? तो यह क्या है? एवरडीन है। डी ऑप्शन करेक्ट है। और यह स्थित कहाँ पे है? यह है स्कॉटलैंड में। कहाँ पर है यह? यह स्कॉटलैंड में स्थित है एवरडीन, स्कॉटलैंड में स्थित है एवरडीन और यहाँ का यहीं का ये शहर है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला जो हमारा क्वेश्चन है, शैल के रूपांतरण से बनने वाली चट्टान है स्लेट, संगमरमर, नाइस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो शैल के रूपांतरण से जो बनने वाली चट्टान है वह कौन सी है? वह है स्लेट। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अब बात करते हैं कुछ परतदार चट्टान और उनके रूपांतरित रूप। बालू पत्थर का जो रूपांतरित रूप है वह है क्वार्टजाइट। चूना पत्थर का जो रूपांतरित रूप है वह है संगमरमर। शैल का रूपांतरित रूप स्लेट है और कोयला का जो रूपांतरित रूप है वह क्या है? ग्रेनाइट है। तो ये आप इसको नोट कर सकते हैं और इसको याद कर सकते हैं, मैच करने के लिए जा सकता है और एक इसमें भी पूछ सकता है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। कौन सा एक अंतर्जनित बल नहीं है? तनाव, संपीड़न, भ्रंशन या फिर अपरदन। तो कौन सा एक अंतर्जनित बल नहीं है? तनाव, संपीड़न, भ्रंशन या फिर अपरदन। यह कौन सा है? यह है अपरदन। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तापमान की विलोमता हेतु निम्न में से कौन एक सही नहीं है? हिमाच्छादित धरातल, शीत शुष्क पवन, शीतकालीन दीर्घ रात्रियाँ या फिर मेघाच्छादित आकाश। कौन सा एक सही नहीं है? पूछा गया कौन सा एक सही नहीं है, तो यह है डी ऑप्शन मेघाच्छादित आकाश। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। जापान में समुद्री फेनी को सुखाया जाता है, पट्टियों के रूप में काटा जाता है और एक नमकीन और चबाने वाले स्नैक के रूप में खाया जाता है। जापान में इसे क्या कहा जाता है? एबी, ईका, इनागो या फिर मगुरो। मगुरो क्या इसको बोलते हैं? इसको बोलते हैं ईका। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से कौन सा ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क खनन केंद्र है? मरियाना हब, हमर्सलनी माइंस, सीसे लौह अयस्क खान या फिर डी होप डाउन्स। कौन सा है ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क खनन केंद्र? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, हम Hamersley mines. B will be right. अगला क्वेश्चन लेते हैं। लोपोलिथ तथा फैकोलिथ किस वर्ग की चट्टानें हैं? आग्नेय शैल, अवसादी शैल, कायांतरित शैल या फिर इनमें से कोई नहीं। लैपोलिथ तथा फैकोलिथ किस वर्ग की चट्टानें हैं? तो यह जो चट्टान है यह आग्नेय शैल, ए ऑप्शन करेक्ट है। केम की संरचना होती है पंख से, गोलाश्म से, बजरी से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो केम की संरचना कैसी होती है? यह होती है बजरी से। सी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से कौन सी कायांतरित चट्टान नहीं है? स्लेट, क्वार्टजाइट, ग्रेनाइट या फिर संगमरमर। पूछा गया कौन सी कायांतरित चट्टान नहीं है, तो जो ग्रेनाइट आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। ग्रेनाइट क्या है? आग्नेय चट्टान का उदाहरण है तथा अन्य सभी रूपांतरित चट्टान के उदाहरण है। आग्नेय क्या है? ग्रेनाइट क्या है? आग्नेय चट्टान का उदाहरण है, यानी कि सी वाला करेक्ट है। और बाकी स्लेट, क्वार्टजाइट और संगमरमर किसके हैं? यह रूपांतरित चट्टान के उदाहरण है। अभी अभी हमने क्वेश्चन नंबर 16 में इसको डिस्कस किया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं। हीरा एक कायांतरित चट्टान है, इसका मूल रूप क्या है? बलुआ पत्थर, नीस, कोयला या फिर इनमें से कोई नहीं। हीरा क्या है? एक कायांतरित चट्टान है और इसका इसका जो है मूल रूप क्या है? तो मूल रूप इसका इसमें से कोई नहीं है, सॉरी इसका मूल रूप क्या है? कोयला है। कोयले से ही हीरा का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पवन की दिशा से संबंधित नहीं है? हेडली का सिद्धांत, फेरल का सिद्धांत, बाइज बैलेट का सिद्धांत या फिर डी जेट स्ट्रीम का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत पवन की दिशा से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस में पूछा गया है, तो ये कौन सी है? जेट स्ट्रीम का सिद्धांत, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दैनिक तथा वार्षिक तापांतर तापांतर अधिकतम किस प्रदेश में होता है? गर्म मरुस्थल में, ठंडे मरुस्थल में, मरुस्थलीय प्रदेश में या फिर टैगा प्रदेश में। तो दैनिक तथा वार्षिक तापांतर अधिकतम किस प्रदेश में होता है? यह होता है गर्म मरुस्थलीय प्रदेश में। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्न में से कौन सा एक जैवजनित सागरीय अवसाद है? नीली पंख, डायटम ऊज, जिप्सम या फिर फास्फेट। कौन सा है? यह है diatom ooze, B will be right. निम्नलिखित में से एक प्राथमिक सेल कौन सा है? आग्नेय, अवसादी, कायांतरित या फिर इनमें से कोई नहीं। पूछा गया है प्राथमिक सेल कौन सा है? ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन में ये हो जाएगा आग्नेय, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, ग्रेट ब्रिटेन में बहुत कम लुगदी उत्पादित की जाती है परंतु कागज निर्माण महत्वपूर्ण है, जबकि स्वीडन में लुगदी विनिर्माण कागज निर्माण की तुलना में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। क्यों पूछा गया? क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन स्वीडन की तुलना में प्रौद्योगिकी रूप से उन्नत है। क्या ये वाला करेक्ट है, या फिर बी लुगदी निर्माण कच्चा माल उन्मुखी है, या फिर ये करेक्ट है कागज निर्माण ज़्यादा बाजार उन्मुखी होता है, या फिर सी स्वीडन गरीब देश है, या फिर डी ग्रेट ब्रिटेन में कागज निर्माण के लिए प्रचुर मात्रा में वन संसाधन है। इसमें से कौन सा करेक्ट है? ये हो जाएगा लुगदी निर्माण कच्चा माल उन्मुखी है, कागज निर्माण ज़्यादा बाजार उन्मुखी होता है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन इस सेशन का, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सांता आना, ये क्या है? सांता आना क्या है? कैलिफोर्निया, ये बिल्कुल करेक्ट है। खमसीन, खमसीन क्या है? मिस्र, ये वाला करेक्ट नहीं है। ये क्या होगा? ये मिस्र होगा। फान स्विट्जरलैंड, ये भी करेक्ट है। मिस्ट्रल फ्रांस, तो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, यानी कि ए सी डी तो तीनों करेक्ट है, लेकिन बी वाला क्या है? बी वाला करेक्ट नहीं है और ये हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए उम्मीद है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता काली मिट्टी की नहीं है कपास तथा गन्ना उत्पादन के लिए?
लौह मैग्नीशियम के कार्बोनेट, कैल्शियम तथा एल्यूमिना की प्रचुरता, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तथा ऑर्गेनिक तत्व की प्रचुरता, शुष्क ऋतु में बड़ी दरारों का विकास। तो कौन सी विशेषता नहीं है काली मिट्टी की? यह क्या है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तथा ऑर्गेनिक तत्व की प्रचुरता इसमें नहीं होती है। सी ऑप्शन करेक्ट है। अब बात कर लेते हैं काली मिट्टी की। तो काली मिट्टी को स्थानीय रूप से इसको रेगुर नाम से जाना जाता है और उत्तर प्रदेश में इसे क्या करेल या फिर काली कपास की मिट्टी, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे उष्णकटिबंधीय चर्नोजम कहा जाता है। तो पहला क्या है कि उत्तर प्रदेश में इसे करेल या फिर काली कपास की मिट्टी, जबकि इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उष्णकटिबंधीय चर्नोजम नाम से जाना जाता है और इसको स्थानीय भाषा में इसको रेगुर कहते हैं और यह कपास की खेती के लिए उपयुक्त होता है। तो इस तरह से इसका सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? डाफर ये गुजरात में है, करेक्ट है। बकरवाल ये जम्मू कश्मीर में है। चेचू, चेचू केरल में ना होकर के ये कहाँ पे पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आंध्र प्रदेश में। ये जनजाति है, चेचू पाए जाते हैं आंध्र प्रदेश में। खोंड झारखंड में। तो कौन सा करेक्ट नहीं है? सी करेक्ट नहीं है और हमारा ये आंसर है चेचू आंध्र प्रदेश में पाई जाने वाली एक जनजाति है। निम्नलिखित युग्मों यानी कि कृषि प्रकार देशों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ दिया कृषि का प्रकार और दूसरी तरफ दिया देश। पशुचारण ये अर्जेंटीना का कृषि प्रकार है, बिल्कुल करेक्ट है। व्यापारिक दुग्ध पशुपालन ये नीदरलैंड का है, ये भी करेक्ट है। व्यापारिक बागानी कृषि यह कहाँ पे है? ये मलेशिया में है, ये भी करेक्ट है। लेकिन भूमध्य सागरीय कृषि ये सूडान में न होकर के यह कहाँ पे होती है? यह होती है दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणी भाग में, यानी कि कहाँ पे? साउथ अफ्रीका के दक्षिणी भाग में होती है भूमध्य सागर कृषि। तो डी वाला क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला जो हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों यानी कृषि उत्पाद प्रमुख उत्पाद में कौन सा सही सुमेल नहीं है? इसमें भी बताना है कौन सा करेक्ट मैच नहीं करता है। श्रीलंका, श्रीलंका में चाय उत्पादन ये भी करेक्ट है। ट्यूनीशिया में जैतून उत्पादन ये भी करेक्ट है। कोस्टारिका में केला उत्पादन ये भी करेक्ट है। और इथोपिया, इथोपिया में क्या होता है? ये रबड़ का उत्पादन इथोपिया में नहीं बल्कि कहाँ होता है? ये होता है थाईलैंड में। ये कहाँ होता है? ये थाईलैंड में होता है। तो हमारा क्या डी वाला हमारा करेक्ट नहीं है, ये हमारा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ये भी कूट वाला ही क्वेश्चन है। एक तरफ दिया है नदियाँ और दूसरी साइड दिया है जलप्रपात। ये जलप्रपात हैं, ये नदियाँ हैं। पिग्मीज, पिग्मीज किस जलप्रपात, पिग्मी नदी पे कौन सी जलप्रपात है? तो इस पर जो है कांगो बेसिन है, पिग्मीज पर है कांगो बेसिन। मसाई पर क्या है? मसाई पर पूर्वी अफ्रीका। और लैप्स, लैप्स पे क्या है? मध्य एशिया। और बुशमैन कालाहारी मरुस्थल।
ये जलप्रपात नहीं है बल्कि ये क्या है, ये जनजातियां हैं और उसके ये क्षेत्र हैं। इसमें कुछ गड़बड़ दी हुई है, ये दी है जनजाति हैं और ये क्या है उसका क्षेत्र है। तो पिग्मीज कांगो बेसिन यानी कि ए का तीन बी का चार, ए का तीन और बी का चार किसमें दिया गया है, सी ऑप्शन में दिया गया है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मंगोल प्रजाति की जन्मभूमि कहाँ पे है? भारत, इंडोनेशिया, चीन या फिर मध्य पश्चिमी एशिया। तो मंगोल प्रजाति का जो जन्मभूमि है वो है चीन, that means C option correct है। वर्मिंघम नहर किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो बर्मिंघम शहर नहर किस राज्य में स्थित है? यह जो है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में स्थित है, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह क्या है? ताज़े जल की परिवहन नहर है जिसकी लंबाई लगभग कितनी है? सात सौ अंठानवे किलोमीटर है। इसकी लंबाई लगभग लगभग सात सौ अंठानवे किलोमीटर है। यह कोरोमंडल के तट के समानांतर आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले से तमिलनाडु के वेलुपुरम तक फैली हुई है। सात सौ अंठानवे किलोमीटर लंबाई है इसकी। ये लंबाई पूछ सकता है कि बर्मिंघम नहर की लंबाई कितनी है, तो सात सौ अंठानवे किलोमीटर है, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन, सघन चंडका वन स्थित है बिहार में, पश्चिम बंगाल में, तमिलनाडु में या फिर उड़ीसा में। तो सघन चंडका जो वन स्थित है यह कहाँ पे है? यह है उड़ीसा में, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। साइलेंट वैली के चर्चित होने का क्या कारण है? जनसंख्या विस्फोट, परमाणु केंद्र की स्थापना, जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण या फिर अधिक जल संचयन। तो क्या है? यह है जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एस्किमो के घर को क्या कहा जाता है? हारपून, बिंगलू, इग्लू या फिर हट। तो जो एस्किमो का घर होता है उसको बोलते हैं igloo, that means C will be right. वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला है? बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल या फिर उत्तर प्रदेश। तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या नहीं जनसंख्या घनत्व पूछा गया है, तो किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? यह कहाँ की है? यह बिहार की है। कितनी है? एक हज़ार सॉरी ग्यारह सौ सोलह वर्ग प्रति किलोमीटर, यानी कि ग्यारह सौ सोलह, यानी कि एक किलोमीटर में ग्यारह सौ सोलह लोग रहते हैं। उसके बाद आता है पश्चिम बंगाल, फिर केरल, फिर आता है उत्तर प्रदेश आठ सौ उनतीस। भारत में उच्च वन जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? यानी कि भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौहत्तर या फिर उन्नीस सौ छिहत्तर। तो यह पारित किया गया था कब? यह पारित किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। That means A option correct हो जाएगा।
निम्नलिखित में से एक विश्व में चावल की कृषि के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्रफल किस देश में है? भारत, चीन, रूस या फिर ब्राज़ील। पूछा गया है विश्व में चावल की कृषि के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्रफल किस देश में है? भारत, चीन, रूस या फिर ब्राज़ील। तो ये किस देश में है? यह है भारत में। ए ऑप्शन सही है। फिर से मैच करना है, सूची एक दिया, सूची दो, एक तरफ दिया है घास के मैदान और दूसरी तरफ दिया उसके क्षेत्र, यानी स्टेपी क्या है, एक प्रकार की घास है और उसका क्षेत्र इस तरफ दिया है। सूची वन ये क्षेत्र है, ये घास स्थल। उत्तरी अमेरिका में कौन सी घास पाई जाती है? तो उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है प्रेरी घास के मैदान पाए जाते हैं। दक्षिणी अमेरिका में पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं। अफ्रीका में वेल्ड नामक घास के मैदान पाए जाते हैं और यूरोप में स्टेपी नामक घास के मैदान पाए जाते हैं। तो ए का तीन, बी का चार, ए का तीन, बी का चार किसमें दिया गया है? डी ऑप्शन में दिया गया है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से झूमिंग कृषि पद्धति किस क्षेत्र में प्रचलित है? उत्तर पूर्वी राज्य, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर केरल। तो झूमिंग कृषि पद्धति जिस क्षेत्र में प्रचलित है वह क्षेत्र है उत्तर पूर्वी राज्य, यानी कि ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चट्टानों के निर्माण के दौरान अपनाया जाने वाला सही क्रम क्या है? कायांतरित चट्टान, लावा, आग्नेय चट्टान या फिर अवसादी चट्टान। इसका क्रम पूछा गया है कि सबसे पहले किस क्रम में आएगा, तो क्या है? पहले आएगा लावा, उसके बाद आएगा आग्नेय चट्टान, लावा, आग्नेय चट्टान, फिर आएगा अवसादी चट्टान, यानी कि दो, तीन, चार और एक, सी ऑप्शन करेक्ट है। पहले आएगा लावा, नोट कर सकते हैं आप, लावा, उसके बाद आग्नेय चट्टान, फिर आएगा अवसादी चट्टान, फिर आएगा कायांतरित चट्टान, यानी कि लावा, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित। ठीक है, ये आपका ये जो है क्रम है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सेमांग कांगो, मसाई पूर्वी अफ्रीका, बद्दू कीनिया या फिर सकाई जापान। इसका जो कौन सा क्रम जो है सही सुमेल नहीं करता है, कौन सा है? यह है डी, सकाई जापान में नहीं बल्कि कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिणी थाईलैंड में पाए जाते हैं। और मला। निम्न में से कौन सा कथन क्षोभ सीमा के विषय में सत्य है? यह लगभग पाँच किमी मोटी है, मोटी परत है। भूमध्य रेखा पर इसकी औसत ऊंचाई लगभग दस किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई में मौसमी परिवर्तन नहीं होता है। डी है, इसके शीर्ष में भूमध्य रेखीय पर तापमान अधिकतम और ध्रुवों पर अपेक्षित न्यूनतम पाया जाता है। तो इसमें पूछा गया क्षोभ सीमा के विषय में सत्य कौन सा है? तो यह है, इसके शीर्ष में भूमध्य रेखा पर तापमान अधिकतम और ध्रुवों पर अपेक्षितया न्यूनतम तापमान पाया जाता है। डी ऑप्शन सही है।
अब बात करते हैं इसकी मोटाई की, तो इसकी मोटाई कितनी है? <coughs> सॉरी, इसकी मोटाई लगभग बारह किलोमीटर है। ये दस किलोमीटर गलत है, पाँच किलोमीटर सॉरी। निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से किसमें वर्ष 2011 में अनुसूचित जनजातियों का सर्वोच्च प्रतिशत था? लक्षद्वीप, पुदुचेरी, अंडमान एवं निकोबार द्वीप या फिर दमन द्वीप। किस प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार S C sorry S T की सर्वोच्च संख्या थी प्रतिशत में? तो कहाँ की थी? यह थी लक्षद्वीप की। ए ऑप्शन करेक्ट है। वह स्थान जहाँ जीव अथवा जीवों का समुदाय वास करता है कहलाता है पर्यावरण, वायुमंडल, निवास या फिर समाज। तो वह स्थान जहाँ जीव अथवा जीवों का समुदाय निवास करता है उसको बोलते हैं निवास से, that means C will be right. Savanna biome सामान्यतः किससे संबंधित है? उष्णकटिबंधीय शुष्क आर्द्र जलवायु, विषुवतीय आर्द्र जलवायु, उष्णकटिबंधीय शुष्क जलवायु या फिर मानसूनी जलवायु। तो कहाँ पे पाई जाती है सवाना बायोम सामान्यतः? यह पाई जाती है उष्णकटिबंधीय शुष्क आर्द्र जलवायु। ए ऑप्शन सही है। मंगोलाइड प्रजाति की उत्पत्ति का क्षेत्र किसे माना गया है? मध्य यूरोप, मध्य एशिया, मध्य ऑस्ट्रेलिया या फिर मध्य अफ्रीका। तो मंगोलाइड प्रजाति की उत्पत्ति का क्षेत्र जो माना गया है वह है मध्य एशिया। बी ऑप्शन सही है। परिवर्तन मंडल या क्षोभ मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ घटता है, ऊंचाई के साथ बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है या फिर पहले घटता है फिर बढ़ने लगता है। तो परिवर्तन मंडल या फिर एक बात नोट करिए, क्षोभ मंडल को भी परिवर्तन मंडल ही कहते हैं, यानी कि यदि परिवर्तन मंडल रहे या फिर क्षोभ मंडल रहे, दोनों बात क्या है, सेम है। तो इसमें क्या है, ऊंचाई के साथ क्या होता है, तापमान घटता है। ये ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, क्षोभ मंडल की मोटाई डैश के ऊपर सबसे अधिक होता है, चंडीगढ़, कोलंबो, कोलकाता या फिर कोपेनहेगन। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई यहाँ से किसके ऊपर सबसे अधिक होता है, तो वो जो है कोलंबो है। बी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से शुष्क रुद्रोष्म ताप पतन दर कितनी होती है? सौ ग्राम सेंटीग्रेड से सौ सेंटीग्रेड प्रति दस सौ मीटर, छः सौ पचास six point five zero centigrade प्रति एक हज़ार मीटर, साठ सेंटीग्रेड प्रति एक हज़ार मीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो शुष्क रुद्रोष्म ताप पतन दर जो होती है वह है इनमें से कोई नहीं, बल्कि कितनी होती है, एक हज़ार मीटर पर दस सेंटीग्रेड ताप पतन को शुष्क कितना दस, दस जो है दस सेंटीग्रेड प्रति एक हज़ार मीटर ये होता है। तो इसमें कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से चट्टान पारगम्य है? स्लेट, शैल, संगमरमर या फिर चूना पत्थर। पूछा गया है कौन सी चट्टान पारगम्य है, तो यह कौन सी चट्टान है? यह है चूना पत्थर। डी ऑप्शन करेक्ट है।
उच्चतम लवणता कहाँ पाई जाती है? दस डिग्री नॉर्थ और दस डिग्री साउथ के मध्य, दस डिग्री और पंद्रह डिग्री नॉर्थ के मध्य, पंद्रह डिग्री और बीस डिग्री नॉर्थ के मध्य या फिर बीस डिग्री और पच्चीस डिग्री नॉर्थ के मध्य। तो उच्चतम लवणता जो पाई जाती है वो पाई जाती है दस डिग्री और पंद्रह डिग्री नॉर्थ के मध्य। बी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सी झील समुद्र या झील या समुद्र विश्व में सबसे अधिक खारा है? पचपदरा झील, सांभर झील, लेक वोन या फिर मृत सागर। सबसे अधिक लवणता कहाँ पाई जाती है? वह पाई जाती है मृत सागर में। डी ऑप्शन करेक्ट है। स्टैग्लेमाइट से क्या आशा है? अपरदित स्थलाकृति है, निक्षेपित स्थलाकृति है, घोल छिद्र है या फिर ज्वालामुखी स्थलाकृति है। तो स्टेगलेमाइट से जो, जो आशय है यानी कि स्टेगलेमाइट है क्या, बेसिकली यह है निक्षेपित स्थलाकृति। बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से नियोजित नगर है कलकत्ता, चंडीगढ़, मुंबई या फिर दिल्ली। तो इसमें से क्या है, जो नियोजित नगर है वह है चंडीगढ़। बी ऑप्शन करेक्ट है। एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, कमेंट करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद आएगा। सेशन यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शाम को चार बजे पेट के लिए यदि आप पेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई आपका साथ में साथी कर रहा है तो आप उसको ज़रूर सजेस्ट करें। चार बजे आएगी पेट के लिए मैथ की प्रैक्टिस सेट। तो चलिए मिलते हैं शाम को चार बजे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।